आज राहु का, राहु गुलिक और यमघंटक इस काल के विषय में हम यहाँ सुनने वाला, देखने वाले हैं। तो, तो इसके प-, इसके अंदर जाने से पहले तो हम पहले एक छोटा सा नमस्कार कर लेते हैं। नमामि मांदी यमघंटकाख्यम अर्धप्रहारम भुवि काल संज्ञम धूम व्यतिपात परिध्यभीरक्यान उपग्रहान इंद्रधनुषश्च केतुन। तो यहाँ आज इन नव उपग्रहों को नमस्कार कर कर आज हमारा पाठ शुरू करते हैं, क्योंकि आज का पाठ जो है वो इन नव उपग्रहों के विषय में ही है। जैसा कि राहु, गुलिक और यमकंठ के ऊपर हमारा फोकस आज का रहेगा, तो भी हम अन्य विषयों, अन्य जो उपग्रह हैं उनके भी ऊपर एक बार द-, ऐसा दृष्टि डालकर हम जाएंगे, क्योंकि ये सब एक मिलन जुलन के होते हैं। जैसे, अ, सूर्यादि नवग्रह होते हैं, सूर्य चंद्र कुज बुध गुरु शुक्र, ये सब जो ऐसे नवग्रह होते हैं, तो वैसा ही इनके नव उपग्रह भी होते हैं। उनके नाम है मांदी, यमघंटक, अर्धप्रहारः, कालः, धूमः, व्यतिपातः, परिधि, इंद्रधनुः, उपकेतु कर कर ये जो नव उपग्रह होते हैं। तो हर ग्रह से, हर ग्रह से वो उनके अलग हुआ। जैसा पौराणिक कथा में, आ, हमें देखने के लिए भी मिलता है कि एक बार आ, बृहस्पति और, आ, इनका श-, शनि, शनि का जो युद्ध हुआ था, तो उस युद्ध में, युद्ध में शन-, शनि, आ, को चोट लगा और उस चोट में व-, की वजह से उनका एक अंग अलग हो गया था और उस अंग को मांदी कहा गया है। हाँ, ये एक हम पौराणिक कथा के रूप में भी देख सकते हैं। वास्तव में कहीं, अ, ग्रहों के बीच में जो युद्ध होता है, जैसा पास में आते हैं और उनके, अ, वजह से भी कुछ, अ, चेंजेस आ जा आ सकते हैं और वहां से चोट खाकर अलग हुआ होगा, ऐसा भी हो सकता है। जैसा कि माना जाता है कि सूर्य से भूमि आया और भूमि से चंद्र आया, तो इस तरह, अ, जैसा बताया जाता है, तो ये इ-, इस तरह के एक विषयों के ऊपर आधारित भी हो, हो सकता है। जो जैसा कि समझाने के लिए कथा के माध्यम से हमेशा जैसा, अ, बताया गया है, वैसा ही यहाँ भी बताया गया होगा। तो मांदी नाम से यह समझ में आ जाता है कि ये मंद, शनि का दूसरा नाम मंद है, क्योंकि सभी ग्रहों की तुलना से देखेंगे तो शनि ही बहुत धीरे से चलने वाले हैं अपने कक्ष में। उनको एक पूरा परिक्रमा समाप्त करने में लग, लगभग 30 साल लग जाता है। तो इसलिए उनको मंद कहते हैं, जो मंद मंद चलते हैं इसलिए। तो मंद के ब-, ब-, पुत्र होने के वजह से इनको मांदी कहा गया है। ऐसा ही सभी ग्र-, ग्रहों के पीछे दूसरे दूसरे कहानियां छुपे रहते हैं। तो हमारा यहाँ गुलिक यमघंटा का राहु है, तो उस विषय में हम थोड़ा फोकस चलेंगे।
तो आज तो इनको क्या कहते हैं, अप्रकाशित ग्रह कहते हैं। ये, ये आकाश में जैसा हम दूसरे ग्रहों को देखते हैं प्रकाश से, हम भूमि से भी देख सकते हैं कि जो लाल वाला जो पुंज दिखता है तो हम उसे कुज ग्रह मान देख कहते हैं। तो इस तरह ये जो ग्रह भूमि से देख सकते हैं, तो वैसा इस ग्रहों को, इस नव, इस नव अप्रकाशित ग्रहों को नहीं देख पाएंगे हम। इनके स्वरूप थोड़ा अलग होने की वजह से इनको अप्रकाशित, जो प्रकाश में नहीं आते हैं, जो प्रकाशित नहीं होते हैं, उस तरह के ग्रह बताए गए हैं। तो इनके फल कैसे होते हैं, इस विषय में बृहत पराशर होरा शास्त्र में बताया गया है। सूर्येन्दु लग्न लग्नकेश्वेषु वंशायुर्ज्ञाननाशनम इति धूमादि दोषाणां स्थितिः पद्मासनोदिता। सूर्य से ये ये जो ये नवग्रह देखते हैं तो आ, ये नव अप्रकाशित ग्रह जो है ये नवग्रह के आधार से ही है। तो जैसा हम देखे थे कि मांदी जैसा शनि से ही आए हैं, तो इस प्रकार ये जो ग्रह होते हैं इनके सभी का यहाँ फलादेश बता रहे हैं। जैसा धूमादि जो नौ ग्रह अप्रकाशित ग्रह हैं वो अगर सूर्य से युक्त हैं, किसी के भी जन्म कुंडली में अगर वो सूर्य से युक्त हैं तो उसे वंशनाश बताया जाता है। तो उस कुंडली में वो वंश का नाश करता है। अगर चंद्र से युक्त है तो आयु का नाश करते हैं, अगर लग्न से युक्त है तो ज्ञान का नाश होता है। तो इस तरह इनके विषय में बृहद पराशर होरा शास्त्र में बताया गया है। और आगे उत्तर कालामृत में एक इस जैसा कि मंद बताते हैं, गुलिक बताते हैं, तो इसमें क्या है, दोनों में कुछ अंतर है क्या कर कर पूछेंगे तो कालिदास जी कहते हैं हाँ ये दोनों ही सूर्य के, शनि के ही पुत्र हैं, शनि के ही पुत्र हैं ये दोनों, मगर ये दोनों अलग अलग है कर कर उत्तर कालामृत ग्रंथ में हाँ जो कालिदास जी हैं वो बताते हैं। मगर अन्य आचार्यों का मत ये अलग होता है, क्योंकि हम देखने ये दिखता है कि आ, यहाँ जो मांदी जो शब्द रखे हैं तो ये जो मांदी जो है ये गुलिकी के पर्यावाच्य में प्रयोग किया गया है। और बृहद पराशर होरा शास्त्र में तो साक्षात ऐसा ही बताया गया है कि नामांतरम तो तस्यैव मांदीरित्यभिधीयते, तो उसी के नामांतर किसी के गुलिक का, गुलिक के ही मांदी भी नामांतर ही होता है, तो इसमें कोई दोष नहीं है, ये दोनों एक ही है कर कर भी बताया गया है।
तो अन्य ग्रंथों में भी हमें ऐसा ही दिखा जाता, दिखाते हैं कि मांदी और गुलिक को अलग-अलग ना होकर एक ही विषय पर चर्चा करते हैं। तो ये गुलिका आदि का साधन कैसा करना चाहिए, जैसा कि इनका काल क्या होता है, इनको कैसा, आ, कैसे इनको, इनका समय कैसा दिया जाता है, तो इस विषय में जैमिनि सूत्र में हमें श्लोक मिलता है। क्या क्या दिया गया है? दिवसानष्टधा भक्त्वा वारेशात् गणयेत् क्रमात् अष्टमोंशु निरीशः स्याचन्यंशु गुलिकः स्मृतः। तो दिनमान जो है, कल आपको रजत महोदय जब बता रहे थे कि दिनमान रात्रिमान या कैसे हर प्रांत में दिन और रात्रि का जो है ये काल का जो गणना है ये कैसा बदलता है, निरक्ष देश में कैसा हमेशा दिन और रात 12 घंटे के दिन और 12 घंटे के रात होते हैं, और ऊपर जाते जाते 6 महीने के दिन और 6 महीने के रात तक इतना बड़ा अंतर जैसा आ जाता है। तो ये हमें कल रजत सर ने पढ़ाए थे। आज क्या है कि इस दिनमान को हम निरक्ष देश के जो कांस्टेंट ले लेंगे, हम मान लेंगे कि सुबह 6 बजे सूर्य उदय होता है और शाम 6 बजे अस्त हो जाता है, मतलब 12 आवर्स का 12 घंटा का दिन और 12 घंटा का रात हम देख ले लेंगे। तो अगर ऐसा ले लेते तो 30 घटी का दिन हो गया और 30 घटी का रात हो गया। क्या सिर्फ कैलकुलेशन है, अगर नंबर्स में डिफरेंस है तो हम नंबर 29, 31 इस तरह नंबर को परिवर्तन कर कर सिर्फ डिवाइड करना है। यहाँ मैं जो कांस्टेंट वाला है वो मैं यहाँ ले लेता हूँ। तो 30 घटी को 8 से भाग देते हैं तो क्या हो गया, 30 घटी का 8 से भाग देने से 3.45 घटी जो आया है उसे हार्स में कन्वर्ट कर लेंगे तो 1.5 आवर्स होता है ये। तो 12 घंटा जो है उसे 8 भाग में हम विभाजन करते हैं तो हर भाग का जो काल होता है वो 1.5 घंटे का रहता है। तो इस दिनम दिनमान जो है इसे आप देख सकते हैं यहाँ 8 भागों में हम विभाजन किए हैं। तो इनको आ, इनका विषय में इनके विषय में तो कैसा करना कैसा देखते हैं, सोमवार सोमवार में 8 भाग, पुनः चंद रविवार में सोम को मंगल बुध गुरु शुक्र शनि, इन सभी वारों में यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ चार्ट में दिख, दिखता है कि पूरा क्रम से नीचे वार दिया गया है और ऊपर काल दिया गया है, दिन के काल। तो सोमवार के पहला जो भाग है वो सूर्य से ही शुरू होता है और क्रम से दूसरा जो भाग है चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि, और आठवां जो भाग है ये भाग कोई भी अधिपति नहीं है ऐसा माना जाता है। तो इसलिए आठवें भाग को ऐसा ही रिक्त रखा है। बाकी जो 7 भाग भाग हैं।
सिर्फ यहाँ के अधिपति होते हैं। ठीक है, तो सोमवार को क्या होगा? रविवार को सूर्य से शुरू होता है। अगर सोमवार को शुरू होता है तो कैसे? तो चंद्र से शुरू होगा। चंद्र मंगल कर कर चंद्र, कुज, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, और शनि होने के बाद अब आएगा सूर्य अंत में। ऐसा एक चक्र के रूप में ये चलता रहता है। तो यहाँ कौन कौन अधिपति है ये इस चार्ट से हमें जान लेना चाहिए। आगे तो इस विषय को जानने के बाद आगे हम इसको कैसे आ, करना है ये देखते हैं। अब बृहत पराशर होरा शास्त्र में ऐसा बताया जा रहा है, शन्यंशो गुलिकः, शनि का जो अंश है वो गुलिक है। तो यहाँ आपको जहां जहां भी शनि दिखा, रविवार को सातवां भाग शनि है तो वो गुलिक का काल है। सोमवार को छठवां भाग जो शनि है वो गुलिक का काल है। उस दिन उस समय पर गुलिक का काल कर कर कहते हैं। तो यहाँ भी बुधवार में पांचवा और सॉरी मंगलवार में पांचवा और गुरुवार में चौथा और गुरुवार में तृतीय, शुक्रवार में द्वितीय और शनिवार में पहला जो भाग होता है, ये गुलिक का काल बताया गया है। यहाँ देखेंगे तो आपको स्पष्ट दिखेगा गुलिक का काल कैसा यहाँ दिया जा रहा है। यहाँ बाकी ग्रहों का काल मैंने इसलिए नहीं दिया क्योंकि जो हम फोकस कर रहे हैं उतना ही देंगे तो आसान से समझ में आएगा, इसलिए यहाँ गुलिक का काल। तो फिर शन्यंशो गुलिकः प्रोक्तो रव्यंशः कालज्ञ काल संज्ञकः। रवि का जो काल है उसको काल कहते हैं, का, काल वेला ऐसा भी कहा जाता है। इसके बहुत सारे नाम होते हैं। तो सूर्य जो है, जहां सूर्य का काल है वहां काल वेला ऐसा कहते हैं। और भौमांशो मृत्युरादिष्टो, जो जहां कुज है, भौम है, वहां मृत्यु ऐसा कहा गया है। गुरुवांशो यमकंटकः, जहां बृहस्पति गुरु का जो काल है उसे यमकंटक बताया गया है। सौम्यांशो अर्धप्रहरकः, बुध का जो है उसे अर्धप्रहारः, अर्धप्रहरः ऐसा पर्यावच्य नाम से बताया गया है। ऐसा यहाँ हर जो का ग्रह है तो उसके हिसाब से वहां उनका काल का निर्णय कर लेना चाहिए। यहाँ आप देखेंगे तो दिन में यमकंटक का काल कब होता है और गुलिक का काल कब होता है, ये यहाँ इस चार्ट में दिया गया है। अब दिन के विषय हो गया है तो रात के विषय में कैसा होगा ये अभी देखते हैं। रात में भी ऐसा ही है, मगर इस गणित में थोड़ा सा अंतर आता है।
रात में क्या होता है, जैसा पहले हम देखे थे कि दिनमान को आठ से भाग देते हैं, वैसे ही रात्रिमान को भी आठ से भाग देना चाहिए। जैसा रात का जो काल है उसे आठ भाग में कर लेना चाहिए। आ, वैसा कर लेने से फिर से यहाँ हमें डेढ़ घंटा डेढ़ घंटे का जो अंत एक काल जो एक आ, जो काल है वो डेढ़ घंटा का होता है। मतलब आ, यहाँ अभी मगर यहाँ एक छोटा सा अंतर है इसमें। वहां क्या किए थे, जब रवि दिन में क्या करते हैं, जब रविवार है तो पहला हम सूर्य से शुरू करते हैं, सोमवार है तो चंद्र से शुरू करते हैं गणना। मगर यहाँ पांचवें ग्रह से, पांचवें वासर से शुरू करना चाहिए। जैसा कि रविवार है रात के काल में पांचवें, तो रवि, सोम, मंगल, बुध, गुरु, जो पांचवा है तो गुरु से शुरू करते हैं। वैसे ही देखेंगे तो सोमवार से पांचवा वार होता है शुक्रवार, तो यहाँ शुक्र से शुरू करना चाहिए, फिर क्रम से चलेगा, शुक्र शनि सूर्य चंद्र कर कर क्रम से चलेगा। ऐसा ही कुजवार मंगलवार के दिन वहां से मंगल से पांचवे जो शनिवार आता है तो शनि से शुरू करना चाहिए। तो ऐसा चार्ट हम दिए हैं। यहाँ भी रात के काल में जो आठवें भाग जो है वो रिक्त है, वहां कुछ भी आ, कुछ को, कोई भी अधिपति नहीं है, ऐसा ग्रंथों में कहा गया है। तो यहाँ आप देखेंगे तो रात का जो काल है वो यहाँ ऐसा दिखता है, जैसे रविवार में पहला जो काल है वो यमकंठ है और तृतीय जो काल है वो गुलिक है। मतलब ये शाम छह बजे से लेकर रात साढ़े सात बजे के जो काल है रविवार को, तो वो यमकंठ का काल है। और रात नौ बजे और से लेकर रात साढ़े दस बजे का काल है वो गुलिक काल बताते हैं। मगर मुहूर्त चिंतामणि में ऐसा भी बताया गया है, रात्रावेते न दोषदाह, मतलब ये ग्रहों का जो दोष होता है वो रात्रि काल में गणना करने की जरूरत नहीं है। तो सिर्फ दिन के यमकंटक और गुलिक काल जो होते हैं, मुहूर्त में भी जब देखना है तो दिन के काल में देखेंगे तो काफी है, रात के काल में इसके विचार करने की जरूरत नहीं है, ऐसा मुहूर्त चिंतामणि में बताया गया है। और फिर अप्रकाशित ग्रहों का फल के विषय में बताया जा रहा है। तो अगर इस तरह के काल वगैरह सबका निर्णय हो रहा है तो उसके फलादेश भी देखना चाहिए, ये कैसा होता है, ये शुभ है या अशुभ है, तो तब जाकर इसका विचार हम कर पाते हैं।
दोष प्रधाने गुलिको बलियान, मतलब इन सभी काल में भी गुलिक का जो काल है वो ज्यादा दोषयुक्त है, ज्यादा बल, दो, दोष में वो ज्यादा ही बलवान होता है। तो गुलिक काल जो है ये बहुत ही अशुभ काल माना जाता है। शुभ प्रदाने यमकंटकः स्यात्, और यमकंटक जो काल है इसे शुभ में माना गया है, क्योंकि हम पहले से ही देखे थे कि गुलिक कहाँ क्या शनि को रिप्रेजेंट करते हैं और जो ये जो यमकंटक जो है ये बृहस्पति को, इसीलिए यहाँ गुलिक को अश-, बहुत ही अशुभ माना गया है और यमकंटक को बहुत ही शुभ माना गया है। तो बाकी जो भी अर्ध प्रहर इस तरह के जो काल है तो इनको कैसे माने गए हैं? अन्ये च सर्वे व्यसन प्रधाने, तो बाकी जो भी काल बचे हैं ये भी दुखदायक ही होते हैं, मगर कितने अशुभ फल ही देते हैं बाकी जो है वो भी, तो भी कितना अशुभ फल देते हैं। इस प्रश्न पर मांद्युक्त वीर्यात बलान्विताः अर्धबलान्विताः, आ, तो मंद का जितना बल बताया गया है उसमें आधा, इत्युक्ते गुलिक का जितना दोष अशुभता बताया जा रहा है उसमें आधा अशुभता कर कर मान लेना चाहिए। सिर्फ गुलिक यहाँ देखेंगे कि आ, बहुत सारे कालवेला, परिधि, मृत्यु, अर्धप्रहारः, यमकंटकः, कोदंडः, गुलिकः ऐसा दिया गया है। तो यहाँ क्या है, सिर्फ गुलिक बहुत अशुभ है और यमकंटक बहुत शुभ है। बाकी जो है ये गुलिक का जितना अशुभ है उसमें आधा अशुभ मानना चाहिए। जो भी फलादेश आगे बता रहे हैं उसमें सभी में भी दूसरों जो ग्रह हैं उनके आधा आधा फलादेश मानना चाहिए। इसलिए आगे भी जब फलादेश के विषय में भी जब हम बात करेंगे तो गुलिक का ही विषय बात करेंगे, यमकंटक इत्यादि अन्य जो उपग्रह होते हैं तो इनके विषय में बा-, जो बात करना रहेगा वो कम रहेगा, क्योंकि गुलिक के समझने से बाकी का डायरेक्ट ऑपोजिट ले लेना चाहिए यमकंठ के लिए, और बाकी के लिए उसमें आधा फल ले लेना चाहिए। तो समझ में नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जब हम आगे जाकर उसके विषय में जब चर्चा करते हैं वो स्पष्ट हो जाएगा। तो इसलिए तो अभी अप्रकाशित ग्रह इनके फल के विषय में बात करते हैं। इनके फल कैसे होते हैं देखेंगे तो दोष ये बताया गया है। फिर तो इसके फल किस ग्रह के जैसे होते हैं ये बताए हैं, ये बताए हैं फल दीपिका ग्रंथ में ही। क्या क-, क्या कह रहे हैं, कालवेला, ये जो कालवेला उपग्रह है इसका फल कैसा होता है। तो अगर हम कुंडली में देखते हैं कालवेला का साधन कर चुके हैं तो देखते हैं कि काल-, कालवेला एक भाव में बैठा है, तो इसका कैसा विचार करना चाहिए।
राहु का जैसा विचार करते हैं वैसा विचार करना चाहिए। अर्धप्रहरः, अर्धप्रहरः बुध का जैसा विचार किया जाता है वैसा ही। तो अर्धप्रहरः के जैसा कि हमें पता है, बुध जब पापक ग्रहों से युक्त होते हैं तो बुध पाप फल देते हैं। बुध बुध जब शुभ ग्रहों से युक्त होते हैं तो शुभ फल देते हैं। वो जिस स्थान में रहते हैं उस स्थान के जिनके साथ युक्त रहते हैं वो उनके हिसाब से वो बदल जाते हैं। तो अर्ध प्रहर भी वैसा ही है। अष्टक वर्ग में भी जब उनका शुभाशुभ विचार किया जाता है, जब अर्धप्रहर को जब कहीं ज्यादा शुभ मिलता है अष्टक वर्ग में, अगर उस भाव में अर्धप्रहर होता है तो शुभ फल देता है। अगर ज्यादा अशुभ है तो वहां अर्धप्रहर होने से अशुभ फल देता है। तो इससे यही हमें दिखता है, ये बुध जैसा प्रभाव करते हैं वैसे ही अर्धप्रहर भी है कर कर। फिर यमकंटक के विषय में बताएंगे तो बृहस्पति, हम देख सकते हैं कि बृहस्पति को अति शुभ ग्रह माना जाता है कुंडली में। तो बृहस्पति जो है उनके फल जितना शुभता होता है वैसे ही यमकंठ का भी फल को शुभ माना गया है। फिर गुलिक, गुलिक का फल शनि का फल जैसा विचार किया जाता है। तो ये एक तरह के गुलिका काल और यमकंठ ये काल के विषय में बात बात यहाँ हुआ है। तो इनके जो साधन प्रकार होते हैं ये भी थोड़ा सा अलग अलग प्रकार से होते हैं। ठीक है, तो अभी गुलिक काल और या यमकंटक काल के साधन के विषय में हम देख चुके थे कि इनको कैसा करना चाहिए, मगर राहु काल के विषय में थोड़ा भिन्न मत दिखता है आचार्यों के बीच में, क्योंकि यहाँ जो जहां की पहले दूसरे दूसरे यहाँ देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं कि पहले जब हम विचार किए थे तब मैंने यही बताया जो आठवें जो भाग होते हैं, दिन के जो आठवें भाग होते हैं वहां कोई भी अधिपति नहीं है कर कर बताया था। मगर प्रश्न मार्ग में ऐसा बताया जा रहा है कि नहीं नहीं, उसके अधिपति जो है वो राहु होते हैं, क्योंकि ये गुलिक और राहु, राहु काल का विचार ज्यादा तक हम देखते हैं तो दक्षिण भारत में इसे ज्यादा प्रधान प्रधान रूप से इसका विचार करते हैं और सभी शुभ कार्य और अशुभ कार्य करने से पहले राहु काल का तो विचार करते ही करते हैं। एक दिन में कब राहु काल होता है, कब इसके यहाँ शुभ कार्य कर सकते हैं या नहीं, ये हम जब दक्षिण में जाते हैं तो इसके प्रभाव हम ज्यादा देख पाते हैं। तो प्रश्न मार्ग भी एक दक्षिण संप्रदाय से आया हुआ ग्रंथ ही है। तो वहां राहु काल और केरल में तो गुलिक का विषय में आज भी इतना विशेष रूप से देखते हैं, क्योंकि हमें यहाँ बहुत सारे लोगों को गुलिक के विषय के बारे में ज्यादा पता भी नहीं है। तो केरल में देखेंगे तो आज भी गुलिक के विषय में इतना प्रधान रूप से ले लेते हैं और हर विषय में भी गुलिक का विचार करते हैं। यहाँ अन्य प्रांत में जो आंध्र, कर्नाटक इस तरह के प्रांत में जो होता है, यहाँ राहु काल का विचार भी ज्यादातर करते हैं। तो इसलिए राहु काल कैसा देखा जाता है ये बताते हैं। राहु काल अन्य के जैसे एक कांस्टेंट स्थान पर नहीं होते हैं, जैसा कि अन्य का देखते हैं एक क्रम में चल क्रम से चलते रहते हैं, मगर राहु काल ऐसा नहीं चलता है। तो इसे कैसा याद रखा जाए, तो उसके लिए एक छोटा सा शॉर्टकट बताया गया है हमारे प्राचीन ग्रंथों में। हरि ही समेतो वेगेन, ये इसका सूत्र है। कटपे आदि नाम का एक गणना होता है, गण कैलकुलेशन मेथड होता है, जैसे जैसे सूत्र होते हैं ना, संख्या देने के लिए कटपे आदि का सिस्टम यूज करते हैं। संख्या देने के लिए दो प्रकार के सिस्टम यूज किया जाता है। जैसा गज बोलते हैं तो ये इस आठ को इंडिकेट करता है, क्योंकि अष्टदिग्गज ये हम सुने होंगे, और रत्न बोल बताएंगे तो नौ को इंडिकेट करता है। वैसे ही हर व्यंजन और स्वर को एक संख्या दिया गया है और उसको कटपे आदि कर कर हम बताते हैं। तो ये प्राचीन ग्रंथों में इसी सिस्टम को यूज किया गया है संख्या बताने के लिए। इन दोनों में से किसी एक को उपयोग किया हुआ होगा। अभी मैं इस कटपे आदि सिस्टम के ऊपर अंदर ज्यादा चर्चा नहीं करना चाहता हूं, मगर इस सूत्र को यहाँ बता देता हूं। ह, ह का मतलब आठ होता है, मतलब पहला वाला जब सूर्य यहाँ रविवार के दिन देखेंगे तो अष्टम जो भाग होता है, दिन के अष्टम भाग साढ़े चार बजे, शाम साढ़े चार बजे से लेकर छह बजे का जो काल होता है उस काल को राहु काल कहते हैं। और उसके बाद हरि ही, री जो है वो री का संख्या होता है दो, मतलब सो हाँ री का संख्या होता है कि दो। आ, तो तो आ, यहाँ या सोमवार में वो एक होना चाहिए। सोमवार के दिन आ, सोमवार के दिन क्या होता है कि प्रथम प्रथम सा छह बजे, सॉरी।
सोम सोमवार के दिन सुबह साढ़े सात से लेकर नौ बजे तक राहु का काल रहता है। और यहाँ मंगलवार के दिन मंगलवार के दिन सात में होता है, सप्तम सप्तम भाग में राहु का होता है। और ऐसा ही अन्य वारों में पंचम में, षष्ठम में और चतुर्थ और तृतीय भाग में राहु का काल। तो इसे याद रखने के लिए सूत्र दिया गया है हरि समेतो वेगेन कर कर। तो हरि समेतो वेगेन ये इसका सूत्र बताया गया है। तो राहु काल का विचार हरि समेत हरि समेतो वेगेन कर कर हम याद रखना चाहिए, ठीक है। तो राहु काल का विचार किसी राहु काल के समय में किसी भी शुभ कार्य का शुरुआत नहीं होता है। तो राहु काल में कोई मंगल कार्य इत्यादि का ये मुहूर्त के विषय पर इसका विचार करते हैं। अब तक यमकंटक भी जो हो और गुलिक भी जो हो, ये सब मुहूर्त के विचार में किए गए हैं। तो इसे क्या कुंडली में भी विचार किया जा सकता है क्या, जन्म कुंडली में? हाँ, इसको जन्म कुंडली में भी विचार किया जाता है, तभी जाकर इसको एक ग्रह के रूप में इसको आ, कैसे शुभ शुभ फल ये सब भी विचार किया जा सकता है। तो इसको कुंडली में कैसा देखना चाहिए, बृहत पराशरा होरा शास्त्र में इसके विधान बताया गया है। गुलिक का कैसे लग्न साधन जैसा करते हैं वैसे ही गुलिक का भी साधन कर लेना चाहिए। गुलिक के जो उदय काल बताया गया है ग्रंथों में, अभी जो मैंने मिनट्स यहाँ देख सकते हैं, मैंने इसको हार्स और मिनट्स में कन्वर्ट किया हूं उदय काल को। ये घटी और विघटी में ग्रंथों में ऐसा ही दिए गए हैं उस श्लोक में। तो मैंने अभी उस कैलकुलेशन मेथड के अंदर जाकर इसे कॉम्प्लिकेट करना नहीं करना चाहता हूं, तो इसे जो मेथड है वो मैं आपको बता देता हूं। तो गुलिकेश यहाँ ये बताया गया है कि गुलिक का जो इष्टकाल होता है उस इष्टकाल को लग्न साधन का जैसा हम विचार करते हैं, लग्न साधन जैसा करते हैं, इष्टकाल लेकर जैसा हम लग्न साधन करते हैं, वैसा ही गुलिक ग्रह का जो उदय काल होता है उस काल को लेकर हम यहाँ लग्न साधन में जैसा पद्धति करते हैं वैसे ही गुलिक का स्पष्ट कर लेना चाहिए। वैसा गुलिक का स्पष्ट करने के बाद इसे द्वादश भावों में विचार किया जा सकता है। और गुलिक के विषय में यहाँ दूसरा एक विषय भी फल दीपिका में बताया गया है। ये क्योंकि सिर्फ ग्रह, सिर्फ गुलिक को ही नहीं है, यमघंटक को भी ऐसा ही किया जा सकता है। और अन्य जो उपग्रह बताए गए हैं, कालवेला, धूम, कालवेला इत्यादि जो भी बताए गए हैं, तो इन सभी उपग्रहों को भी ऐसा ही हम विचार कर सकते हैं। और आगे इसमें देखते हैं, गुलिक भवन केंद्रगे, अगर गुलिक ये कहीं आ, उस जो जिस भाव में वो बैठे हैं उस भाव के अधिपति के साथ, जो उस राशि के अधिपति के साथ मिलकर यदि केंद्र मिलकर बैठे हैं या केंद्र में बैठे हैं या त्रिकोण में बैठे हैं या बलवान होकर अपने ही स्थान पर बैठे हैं या अपना स्व उच्च राशि पर बैठे हैं, इस तरह कहीं भी वो बैठे हैं तो उनके स्थान और उच्च राशि इसको गुलिका पद्धति ग्रंथ में भी बताया गया है, मगर वो उसके विचार यहाँ थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो सकता है, तो इसलिए मैंने जितना जरूरत है मैंने यहाँ उतना ही रखा हूँ और हर विशेष श्लोक के साथ रेफरेंस में दिया गया है। आप उसमें ज्यादा जब जाकर देखेंगे, क्योंकि एक घंटे में जितना गणित वगैरह को समझाया जा सकता है उतना रहकर ही बताना ठीक रहेगा। तो अगर आप हमेशा इतना से नहीं होता है, आप अगर उसको डेप्थ में पढ़ना चाहेंगे तो इसलिए यहाँ हम रेफरेंस भी देते हैं, तो आप उसको और ज्यादा डीप में पढ़ेंगे तो अच्छी तरह से आपको समझ में आता है। ठीक है, तो उनके स्वस्थान और उच्च स्थान इस तरह के स्थान में बैठने से क्या होता है, रथ, गज, तुरंग, तुरंग मतलब अश्व इत्यादि वाहनों का योग होता है। आज के दिन में देखेंगे तो ये वाहन का मतलब हम मोटर बाइक, टैक्सी ऐसा अन्वय करना पड़ेगा। तो इस तरह अच्छे वाहन का योग देता है गुली का, या अच्छे स्थान में बैठने से। हमेशा गुली को बिल्कुल अशुभ ही नहीं माना गया है, तो उनका शुभत्व भी दिखाया दिखाया जाता है। जबकि गुली का केंद्र में, त्रिकोण में, इस तरह इस तरह के स्थान में जब बैठते हैं तो उनका शुभ फल देखा जाता है। आ, फिर यहाँ इसमें इनको राजयोग भी मिल, राजतुल्य भी बताते हैं और रा, राजा से इनको सम्मान भी मिलता है इस तरह के जो अच्छे अच्छे स्थान में बैठने से। सिर्फ तो यहाँ इस तरह के इनके विचार किए गए हैं। फिर गुलिक गुलिकस्य तु संयोगे दोषान सर्वत्र निर्दिशेत। अभी ये बताया गया है, जैसा कि जन्म कुंडली में हम देखें कि बारह स्थान में जब गुलिक बैठते हैं तो उसके फल आगे हम डिटेल में विचार करेंगे, मगर उसके उसके पहले क्या होता है, गुलिक के साथ जब अन्य ग्रह मिलकर बैठ जाते हैं तो उनके फल भी कैसा होता है, ये बहुत सारे ग्रंथ में, फल दीपिका में ही नहीं है, जातक पारिजात में भी बताया गया है, प्रश्न मार्ग में भी इस तरह के विषयों पर चर्चा किया गया है अन्य अन्य ग्रंथों में। तो आ, देखेंगे तो थोड़ा सा ही मतभेद होता है, ज्यादातर समानता होने की वजह से एक ग्रंथ को ही हम यहाँ लिए हैं।
गुलिकस्य तु संयोगे दोषान सर्वत्र निर्देशित। तो गुलिका का संयोग होने से, गुलिके के साथ जुड़ने से हमेशा ग्रहों का दोष होता है, मतलब हमेशा अशुभ फल ही देते हैं। यमकंटक संयोगे सर्वत्र कथये शुभम। यमकंटक से जुड़ने से क्या होता है, ग्रहों का हमेशा शुभ फल ही होता है। तो हम देख पाते हैं कि एक तरफ गुलिक है और एक तरफ यमकंटक है। जब गुलिक के विषय में बहुत सारे अशुभ बताए गए हैं तो वैसे ही यमकंटक के विषय में हमें शुभता मान लेना चाहिए। तो बाकी ग्रहों के जो जब विषयों का विचार करना चाहिए तो गुलिक का जितना बताए हैं उसमें थोड़ा सा हानि लेना चाहिए। जैसा कि अभी हम एक उदाहरण देखते हैं। तो गुलिक जो ये जो मांदी जो है या गुलिक जो है, ये जब सूर्य से युक्त होते हैं तो हम हमें पता है कि सूर्य को पितृकारक माना गया है। तो पितृ सूर्य के साथ अगर गुलिक है कहीं भी एक ही भाव में, सूर्य और गुलिक दोनों एक ही भाव में बैठे हैं, तो ऐसा होने के वजह होते समय क्या होता है, सूर्य पितृकारक होने के वजह से, मतलब पिता के कारक होने के वजह से, कारक ग्रह होने के वजह से वो पितु के पित, पितृहंता मतलब पितृ का हानि करते हैं। ये ये यहाँ दिया जाता है। तो यमकंटक में कैसा होता है, तो ये पितृ के लिए बहुत अच्छा होता है, पिता के लिए यह बहुत ही अच्छा होता है कर कर देखते हैं। बाकी ग्रह की क्या होता है, थोड़ा सा हानि कर कर लेना चाहिए। ऐसा अन्य ग्रहों के भी विषय में विचार करना चाहिए। तो अभी यहाँ आप थोड़े ज्येष्ठ लोग हैं और इस तरह के विषयों को अच्छे तरह से समझ सकते हैं कर कर हम क्या करते हैं कि आगे सिर्फ गुलिक के विषय में फोकस करके जाते हैं, मगर इसे ऐसा ही प, बदल लेना चाहिए। गुलिका यदि चंद्र के साथ युक्त है, जैसा कि हमें पता है कि चंद्र माता का कारक होते हैं, तो मातृक्लेशी माता के लिए यहाँ कष्ट उत्पन्न करते हैं। किसी के कुंडली जन्म कुंडल जन्म पत्र में चंद्र के साथ अगर गुलिक युक्त है तो, अगर मंगल के साथ युक्त है, भ्रातृ वियोग मतलब जो भाई हैं उनसे दूर रहना पड़ता है या भाई से वियोग होना पड़ता है, अलग होकर कष्ट सहना पड़ता है, तो भ्रातृ वियोग। और जातक पारिजात में तो ऐसा बताया गया है कि वो उनके भाई ही होते ही नहीं है करके, तो यही एक सिंगल चाइल्ड जैसे होते हैं वैसा भी होते हैं। फिर गुलिक यदि बुध के साथ युक्त है तो वो उन्मादी होते हैं, क्योंकि जो बुध जो है वो बुद्धि के लिए होते हैं, ग्रह बुद्धि के कारक होते हैं, और बुद्धि के कारक होने की वजह से वो वहां उन्माद देते हैं, मतलब वो बुद्धि को ही डायरेक्ट गुलिक अफेक्ट करता है, तो इसलिए उन्माद, उनके डिप्रेशन में हो जाना और वहां से उनको उन्माद रोग इत्यादि उत्पन्न होना भी हो जाता है।
अभी बृहस्पति देखते हैं। बृहस्पति तो धर्म से युक्त होने के लिए और हमेशा सही रास्ते पर चलने के लिए इनको जाना जाता है। वहां बृहस्पति के साथ अगर गुलिक मिल जाते हैं तो ये पाखंडी हो जाते हैं, मतलब धोखा धोखेबाजी, पूरे के पूरे उल्टे रास्ते पर चलने वाले हो जाते हैं। ठीक है, अगर बृहस्पति के साथ यमकंठ जो है वो मिल जाते हैं तो क्या होता है, बहुत ही शुभ होता है, बहुत ही उत्तम व्यक्ति होते हैं, बहुत ही सत्यवादी होते हैं। इस तरह अच्छे अच्छे रास्ते में धर्म मार्ग में चलते हैं, बहुत ही धार्मिक कार्य करते हैं। इस तरह इसे लेना चाहिए। गुलिक यदि शुक्र के साथ युक्त है, शुक्र हमेशा सुख भोग के लिए जाना जाता है, तो नीच कामिनी संगः बताया गया है, मतलब नीच लोगों के साथ उनका संग होता है, उनका मिलन रहता है। और अगर शनि के साथ युक्त होने से कुष्ठ्यादि, कुष्ठ इत्यादि रोग और अल्प आयु, ये सब यहाँ विचार यहाँ होता है। राहु के साथ मिलने से विष रोगी, मतलब विष से उनको हानि हो सकता है, और केतु के साथ मिलके रहने से वखनी पिंड, वखनी पीड़िता, मतलब अग्नि से उनको चोट हो सकता है। ऐसा सभी ग्रहों के साथ मिलने के विषय में बताया गया है। अगर गुलिक हर भाव में बताया गया है तो हर भाव में इनके विषय विचार कैसा करना चाहिए ये बताते हैं। प्रथम भाव यहाँ देख यहाँ देखते हैं कि हम द्वादश भाव होते हैं। अगर द्वादश भाव में क्रम से प्रथम, द्वितीय, तृतीय इन भावों में अगर गुलिक बैठे हैं तो उनके फल, फल कैसा होता है ये देखते हैं। तो लग्न साधन करने के बाद आजकल बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं, तो उससे भी हम देख सकते हैं कि गुलिक कहाँ है कर कर वहां भी एक सिंबल से इंडिकेट कर देते हैं कि गुलिक आदि उपग्रहों को भी वहां दिया दे देते हैं। बहुत सारे सॉफ्टवेयर में हमें मिल जाते हैं। तब जाकर इसे इस तरह बृहद पराशर होरा शास्त्र और जातक पारिजात और प्रश्न मार्ग में भी हमें मिलते हैं कि इन इस तरह द्वादश भावों में होते होने की वजह से क्या फल होता है कर कर। ये सिर्फ गुलिक का ही नहीं है, बाकी धूम इत्यादि ग्रहों का भी इन ग्रंथों में दिया गया है, मगर हम यहाँ प्रधान रूप से हम एक को लिए हैं, क्योंकि हमारा जो चर्चा है गुलिक यमकंठ राहु इनके बीच में ही सीमित रहना चाहिए। तो इसके लिए हम यहीं पर रह, यहीं पर इनके ही अंदर हम विचार करते हैं।
तो रोगार्थः सततम कामी पापात्मा दीगत शटः, रोगी होते हैं, मतलब लग्न भाव में गुलिक होते, होते हैं तो वो व्यक्ति रोगी होते हैं और कामी होते हैं, मतलब, मतलब चंचल स्वभाव वाले होते हैं और पा, पापात्मा होते हैं, पा, पाप कार्य में ज्यादा रत रहते हैं और शठः, शठः धूर्त होते हैं। तनुस कब तनुस्ते गुलिके जातः खल भावो अति दुखितः, अगर तनु भाव में प्रथम भाव में गुलिक है तो वो व्यक्ति हमेशा दुख, दुखी रहते हैं। विकृतो दुखितः क्षुद्रो, द्वितीय भाव में है तो वो व्यक्ति थोड़ा इंग्लिश में बोलते हैं ना क्रूक्ड, थोड़ा टेढ़ा रहते हैं, दुखी, हमेशा दुखी रहते हैं, नीच स्वभाव के रहते हैं, व्यसन हमेशा कुछ ना कुछ विषयों को चिंता करते रहते हैं, कुछ ना कुछ उनके अंदर विचार तो चलता ही रहता है, वो कभी कुछ नजर नहीं आते हैं। आ, फिर धनस्ते गुलिके जाता, धनस्ते गुलिके जाते निस्वो भवति मानवः, तो उनका हमेशा निराशा से चलते हैं। अगर द्वितीय भाव में गुलिक है तो वहां धन का भी नाश होता है। अब तृतीय भाव में, मैं सभी भावों का विषय, द्वादश भावों का विषय पढ़ने वाला नहीं हूं, एक दो, दो तीन में मैं रोक देता हूं, और तो, और एक दो तीन पढ़कर मैं रोक देता हूं। चारवांगो, अभी यहाँ देखिए पहला भाव में अशुभ फल बताया गया है, द्वितीय भाव में अशुभ फल बताया गया है, मगर तृतीय भाव में शुभ फल बताया जा रहा है। ये कैसा विचार किया जाता है, क्योंकि त्रिषड आय, ये जो तीन छह ग्यारह जो स्थान होता है ये अशुभ स्थान होता है। अशुभ स्थान में जब अशुभ ग्रह बैठते हैं, अशुभ ग्रह का स्वभाव ही ऐसा है। अभी देखिए तनु भाव जो है देह, देह भाव होता है, तो देह में जब बैठते हैं तो देह का नाश, रोग, ये सब हमने देखे थे। अगर तृतीय भाव तीन छह ग्यारह में जब बैठते हैं तो ये शुभ बन जाते हैं, क्योंकि अशुभता का नाश करते हैं, तो इसलिए ये शुभ बन जाते हैं। चार वांगो, उस व्यक्ति का जो अंग होते हैं बहुत सौंदर्यशाली रहते हैं, देखने में ही बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। ग्रामपः, एक ग्राम के अधिपति होते हैं, एक छोटा सा जो नगर होता है वहां के अधिपति होते हैं, मेयर इत्यादि जैसे होते हैं, वैसे उस तरह के अधिपति होते हैं। पुण्य संयुक्तः सज्जन प्रियः, हमेशा पुण्य कार्य में रहना चाहते हैं, कुछ ना कुछ अच्छे कार्य करते रहते हैं और सज्जन के साथ ही रहते हैं, ये कभी दुष्टों का, दुष्टों के साथ मिलते ही नहीं है। सहजे गुलिके जातो मानवो राजपूजितः, ये इस तरह चतुर तृतीय भाव में गुलिक के होने से ये, ये मानव, ये जो मनुष्य है, ये राजा से पूजित होते हैं। राजा भी जो आ, आ, होते हैं वो इनसे, इनको बहुत ही मर्यादा करते हैं। इस तरह उनको एक अच्छे, वो एक अच्छे स्थान प्राप्त करते हैं तृतीय भाव में गुलिक होने से। अभी चतुर्थ भाव में से, होने से क्या होता है? रोग हो, सुख परित्यक्तः, रोग होता है, सुख को परित्याग करते हैं, सदा भवते पापकृत, हमेशा पा, पाप में ही रत रहते हैं। गुलु गुली के सुख भावस्ते वात पित्तादि को भवति भवेत। वात पित्त कफ, ये तीन जो दोष है उनके वजह से आयुर्वेद ग्रंथ में जैसा बताए गए हैं, त्रि त्रिदोष में जब भेद हो जाते हैं तब इनको रोग इत्यादि होते हैं। तो उस तरह ये जो त्रिदोष होते हैं तो इनके वजह से इनको रोग के कारण बताते हैं। तो चतुर्थ भाव हम देख सकते हैं कि ये भाव जो है सुख सुख भाव है, तो यहाँ सुख का नाश देखा जाता है। तो मैं डायरेक्ट दशम भाव में देख सकते हैं, अन्य अन्य भावों को मैं ऐसा ही स्किप करता हूं क्योंकि ऐसा एक विषय है कर कर इस तरह के अब अभी बारह भावों के विषय में बताते जाऊंगा तो समय समाप्त हो जाता है, जो हो जाएगा। तो अभी देखेंगे तो दशम भाव को देखेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कि, कि जैसा कि केंद्र भाव ये होता है, पुत्रान्वितः सुखी भोक्ता, पुत्रान्वितः पुत्र से युक्त होते हैं, सुखी होते हैं, भोक्ता होते हैं, मतलब सभी उनको जो भोगने के लिए जो सुख चाहिए वो सभी सुख उनको मिलता भी है, सिर्फ वो भोगते ही नहीं है, उनको प्राप्त भी होता है। देवाज्ञ अर्चना सा दे, देव इस देव अर्चना इस तरह के अर्च, देव के पूजन करते हैं, यज्ञ होम इत्यादि करते हैं। कब? दशमे गुलिके जातो योग धर्माश्रितः सुखी ही। तो दशम में गुल, गुलिक होने से ये योग धर्म, योग के और धर्म के आश्रित रहते हैं, धर्म के पालन करते हैं और योग संत के मार्ग जो है उस मार्ग को चयन करते हैं। इस तरह जातक ग्रंथ में पहले हम क्या किए थे, मुहूर्त ग्रंथ में देखे थे। मुहूर्त में पहले जो हम काल वगैरह विचार किए थे, गुलिक काल, यमकंटक काल, राहु काल, तो ये मुहूर्त के आधार पर हमने विचार किए थे। इनको कैसे दिनमान में विभाजन करना चाहिए और कैसे देखना चाहिए, ये हमने यहाँ मुहूर्त के आधार को लेकर हमने देखे थे। इसलिए हर दिन में कौन सा समय होता में राहु काल होता है, गुलिक होते हैं और यमकंटक होते हैं, ये सब हम यहाँ हावर्स और मिनट्स के आधार पर हम लेकर देख रहे हैं।
और आगे फिर जाकर हमने उसी गुलिक को कैसे लग्न इत्यादि का लग्न साधन जैसा करते हैं वैसे ही गुलिक इत्यादि अन्य उपग्रहों का भी साधन कर कर तो उनको जन्म कुंडली में कैसा देखा जाना चाहिए और उनके शुभाशुभ फल कैसा विचार करना चाहिए, इस तरह के विषय भी जातक चक्र में कैसा इनको देखें, ये हमने फिर विचार किए हैं। और उसके आगे जाकर अभी प्रश्न शास्त्र में कैसा बताया गया है इस तरह के श्लो विषयों को, तो ये अभी विचार करने का कोशिश करते हैं। तो प्रश्न शास्त्र हमें पता है, जब जातक शास्त्र होता है और प्रश्न शास्त्र, इन दोनों में भेद क्या होता है? जातक शास्त्र और प्रश्न शास्त्र में भेद होता है थोड़ा सा। अब हाँ, आचार्य विचार करने का पद्धति सब कुछ एक ही मानते हैं, तो भी जातक शास्त्र जब जो है तो प्रश्न शास्त्र की क्या जरूरत है, यही होगा ना। तो उस जरूरत को हमें समझना चाहिए। जैसा कि बृहद जातक में बताया गया है, होरेत्य होरात्र विकल्प में के वांछिपंथी पूर्व परवर्णालोप कर्मार्जितम यद भवे, जो हम कर्मार्ज अर्जित किए हैं पूर्व में, पूर्व जन्म में, पूर्व गत जन्मों में हमने जो शुभ और अशुभ कर्म जो अर्जित किए हैं उसकी जो पाक है वो बताने वाला शास्त्र होता है जातक शास्त्र। इसलिए जो हम जिस काल पर हमारा जन्म हुआ है उस काल को हम कांस्टेंट मानते हैं, उस समय की जो ग्रह स्थिति है उसे हम कांस्टेंट मानते हैं। अभी मान लीजिए कि किसी का एक उदाहरण के लिए बताता हूं, किसी का मंगल दोष है और उनका विवाह ही नहीं हो रहा है, तो आकर पूछे आप तो दैवज्ञ हैं, आप बता दीजिए कि इसका कुछ प्रायश्चित कीजिए और मुझे एक मार्ग दिखाइए, इस दोष से कैसा बाहर आना है। तो दैवज्ञ ने उन उसको अच्छे तरह से विचार किए थे और बताए थे कि आप ये ये परिहार कर लीजिए और दोष हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो अगले दिन वो आया आए थे पूरा परिहार समाप्त कर कर और लेके आए थे अपना कुंडली जन्म पत्री और सामने रखते हैं कि बताते हैं कि मैंने कल पूरा पर प्रायश्चित कर लिया, अभी आप थोड़ा देखकर बता दीजिए कि वो दोष कम हो गया या नहीं। दो, क्योंकि जन्मपत्र में वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा ना, हमारे अंतिम काल तक वो फिक्स्ड है, क्योंकि हमारे जन्म काल पर आकाश में ग्रहों का स्थिति जैसा था उस स्थिति को दर्शाता है, वो अभी वाला स्थिति को नहीं बात करता है ना। तो ये अभी उन्होंने कल जो प्रायश्चित वगैरह किए हैं वो क्या उपयोग, वो क्या उसका प्रभाव को कम किया या नहीं, ये सब जानना है। तो यहाँ हम प्रश्न काल को लेते हैं, प्रश्न शास्त्र का आधार मानते हैं। तो प्रश्न शास्त्र का जब आधार मानते हैं, इसके लिए बहुत सारे ग्रंथ होते हैं, जैसा प्र, आ, प्रश्न भूषण है और प्रश्न शिरोमणि और प्रश्न मार्ग है। इसमें सभी आ, सभी ग्रंथों से भी बहुत ही मशहूर ग्रंथ होता है प्रश्न मार्ग।
ये, ये एक संग्रहित ग्रंथ है, इसमें बहुत सारे विषयों के, प्रश्न शास्त्र के विषयों पर इतना संग्रहण कर कर इतना बहुत अच्छे तरह से यहाँ दिखाया गया है। तो इस ग्रंथ में क्या बताया गया है ये देखते हैं। यहाँ भी मांदी और गुलिक ये दोनों शब्द यहाँ उपयोग किया गया है। अभी प्रश्न काल में ये बताया गया है, मैं यहाँ सिर्फ दो तीन उदाहरण ही दिया लिया हूं। मांदीर हिक्खामापि सिरोद्भवम, मांदी होने से, मांदी किस तरह के रोग को देते हैं ये बताए गए हैं। अगर कोई प्रश्न करते हैं, प्रश्न करते समय उस प्रश्न लग्न में अगर मांदी बैठा है तो उसका प्रश्न पूछने वाला को किस तरह के प्रभाव होता है ये बताते हैं कि का ज्यादा उनको हिचकी होते रहते हैं, मतलब उनको हिचक की वजह से जो डिस्टर्बेंस होता है उतना उनको तकलीफ उठाना पड़ता है। हिचकी ज्यादा होना और न रुकना, इस तरह के दिक्कत हो सकता है। स-, सिरो, सिरो का मतलब जो वेन्स होते हैं, नर्व्स जो होते हैं, उसे आ, सिरो, सिरा कहते हैं। तो आ, इस, ये जो वेन्स बाहर आने के वजह से लोगों को बहुत दिक्कत होता है, बहुत समय तक करने के वजह से पैर में जो जब न-, नर्व्स जो होता है वो बा-, ज्यादा तक बाहर उभरा हुआ सा दिखता है और वो बहुत ही दर्द करता है और कभी-कभी फटकर, आ, खून वगैरह वगैरह बह जाते हैं। तो उस तरह के जो दिक्कत होते हैं ये इस तरह के दिक्कत को सूचना करता है अगर प्रश्न काल में गुलिक लग्न में दिखे तो। अस्ते पापयुतो मान मांधीर्वित, अभी सप्तम में मांदी है, स-, मतलब प्रश्न करते समय सप्तम भाव में मांदी है, मतलब गुलिक है, लग्न, लग्न से सप्तम में है, तो ये पापयुतो मतलब पाप ग्रहों से युक्त होकर उधर है, तो ये प्रश्नकर्ता को दुष्ट सन-, दुष्ट मार्ग में लेके जाता है और यहाँ दुष्टों के प्रवाह मतलब उनको द-, द-, उस समय दुष्ट लोगों के वजह से उनको तो क-, तकलीफ झेलना पड़ता है। फिर गुलिकः सर्पार्थिमाशौ चक्रम चक्रम, हाँ अभी यहाँ बताया गया है अगर गुलिका राहु के साथ मिलते हैं तो राहु के साथ मिलकर बैठते हैं तो भी वो बहुत ही अशुभ करते हैं और वहां, आ, उनके लिए जो दोष होता है वो होता है। और मांदी चतुर्थ राशौ वा चतुर्थ अंशे अथवा, मांदी जो है वो चतुर्थ राशि में हो या चतुर्थ अंश में, मतलब लग्न से चतुर्थ, गो, गोचर में देखते हैं तो भी चंद्र से चतुर्थ हो या लग्न से चतुर्थ हो, कहीं भी ऐसा मांदी चतुर्थ में स्थित होने से क्या होता है, यदि क्षुद्रम गृहे वाच्यम जलराशि, तो आ, अभी आ, यहाँ किस तरह के प्रश्न अगर कोई पूछते हैं कि क्या कोई आ, आ, ये ब्लैक मैजिक्स वगैरह बोलते हैं ना, इस तरह के विषय कुछ हमारे ऊपर प्रयोग किए हैं क्या कर कर जब प्रश्न करते हैं, तो उस तरह के स्थिति में चतुर्थ भाव में अगर मांदी दिख रहा है तो ये इसका फल ऐसा होता है कि हाँ घर में होता है। अगर चतुर्थ भाव जलचर राशि है, जल राशि है, जैसा कि मीन हो या इस तरह का जल राशि हो, तो वहां क्या होता है, घर में कहीं जल के प्रदेश जैसा बाथरूम, ये ज्यादा तक पानी, वॉश बेसिन, ये सब ज्यादा पानी युक्त का स्थान होता है। तो इस तरह के स्थान पर कहीं दुष्ट का दुष्ट कर कर रखा गया है कर कर ऐसा बताते हैं। तो इस तरह गुलिक इनके विचार करना चाहिए, क्यों इनका इनके काल ये सब हम अच्छे तरह से विचार कर कर फिर हम इनका फलादेश कर सकते हैं। और यहाँ मैंने एक विषय पहले आप नोटिस किए होंगे मा कि यहाँ मांदी यमघंटक अर्धप्रहार काल धूम इत्यादि बताए गए हैं। तो यहाँ धूम इनके जो गणना है ये कुछ अलग भिन्न प्रकार से होते हैं। इनका गणना बाकी ग्रंथों में बताए गए हैं, मगर हम मैं वो, उस विषय को यहाँ पर नहीं लेके आया था क्योंकि इसे ज्यादा तक गणना में बताकर बहुत सारे गणना एक साथ बता देने से हमें ज्यादा कंफ्यूजन हो सकता है, तो इसलिए मैं उस तरह के विषयों को यहाँ लेके नहीं आया हूँ। और इसके विषय यहाँ जो फलदीपिका इत्यादि ग्रंथ भी दिया गया है, वहीं पर वो उस विषय को अगर आप जानता उस पढ़ना चाहते हैं तो वो आप पढ़ सकते हैं। तो यहाँ हमने गुली का रा, राहु काल के विषय में मैंने इसलिए ज्यादा नहीं विचार किया क्योंकि राहु के विषय तो हर ग्रंथ में दिए ही हो, दिया, दिए रहते हैं। राहु का विचार विचार कैसा करना चाहिए और राहु को एक प्रधान ग्रंथ ग्रह मानते हैं हम, तो इसलिए इस यहाँ राहु को नहीं लिया हूं मैं। यहाँ सिर्फ गुलिका और यमघंटक के ऊपर ही ज्यादा फोकस रखा हूं क्योंकि राहु के विषय बहुत सारे विषय में आचार्य लोग चर्चा करते ही हैं। धन्यवाद सभी को।